तो दोस्तों मेरे पास बहुत दिनों से कुछ ऐसे कमेंट आ रहे थे जिसमें मुझसे पूछा जा रहा था कि real cricket 24 के अंदर प्लेयर डिस्कार्ड करने में प्रॉब्लम आ रही है और ये प्रॉब्लम जब से real cricket 24 आया है तब से आप लोगों को फेस करना पड़ रही है। तो आज इसका सोल्यूशन बताऊंगा और ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है। लेकिन साथ ही दोस्तों मैं उन लोगों के लिए भी बताऊंगा जिन्होंने real cricket 24 अभी अभी खेलना शुरू किया है और अभी अभी उनको ये प्रॉब्लम आ रही है, तो उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत होगी। तो सारी डिटेल में बताऊंगा कि क्या ये प्रॉब्लम है और कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जिन लोगों ने नया अभी real cricket 24 खेलना शुरू किया है, तो यहाँ पर मल्टीप्लेयर के अंदर एक इन्वेंट्री है और वो इन्वेंट्री जब फुल हो जाती है तब आपको ये प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पर मल्टीप्लेयर के अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो रैंक मोड है उसके अंदर आपको जो प्लेयर्स की इन्वेंट्री मिलेगी उसके अंदर आप मैक्सिमम 40 प्लेयर्स की कार्ड रख सकते हैं। इसी तरह मल्टीप्लेयर के अंदर आपको जर्सी के भी यहाँ पर इन्वेंट्री देखने को मिलती है जो कि 20 से मैक्सिमम आप नहीं रख सकते। लोगोज जो है वो भी आप 20 से ऊपर नहीं रख सकते और बैट स्टिकर वो भी आप 20 से ऊपर नहीं रख सकते। तो यहाँ पर दोस्तों अगर प्लेयर्स से लेकर जर्सी, लोगो या बैट स्टिकर आपके ज़्यादा हो जाते हैं तो आपको यहाँ पर उन्हें डिस्कार्ड करना पड़ता है, अदरवाइज आपका गेम वापस नहीं जाएगा और आपको गेम मल्टीप्लेयर आप नहीं खेल पाओगे। तो जो भी लोग नए हैं उनको मैं बता दूं कि ये सारी चीज़ें मिलती कहाँ कहाँ से हैं। आप अगर शॉप में जाते हो और वहाँ पर जाकर आप कोई बंडल परचेस करते हो, इसके अंदर भी आपको प्लेयर्स कार्ड से लेकर लोगो, स्टिकर सब मिलते हैं। उसी के साथ में आप पैक में जाते हो और वहां पर ब्राउन, सिल्वर या जंबो पैक वगैरह आप ओपन करते हो, उसके अंदर भी आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। उसी के साथ में अगर आप क्वेस्ट के मिशन करते हो तो वहाँ पर भी आपको ये सारे बैट स्टिकर से लेके प्लेयर्स कार्ड भी मिलते हैं। और यहाँ पर जब आपकी इन्वेंट्री फुल हो जाती है तब आपको ये इनको अलग करना है, यानी डिस्कार्ड करना है और अपनी इन्वेंट्री को खाली करना है। तो यहाँ पर आपको अभी जो प्रॉब्लम आ रही है वो ये है कि जब आप प्लेयर्स को डिस्कार्ड करने के लिए डिस्कार्ड बटन पे क्लिक करते हैं, प्लेयर्स को सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद फिर डिस्कार्ड पे क्लिक करते हैं तो डिस्कार्ड नहीं होता, यानी प्लेयर्स निकलता नहीं है। अब जो चेंज आया है real cricket 24 के अंदर वो क्या है, तो प्लेयर्स को डिस्कार्ड करने के लिए आपको प्लेयर को सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने का सही तरीका ये है कि आपको प्लेयर्स के कार्ड के बीचों बीच में टच करना है। जब आप प्लेयर्स के कार्ड के बीचों बीच में टच करोगे तब आपका ये प्लेयर का कार्ड सिलेक्ट होगा और उसके जो सर्कल है उसके ऊपर क्रॉस बनकर आएगा। उसके बाद में ही आपका प्लेयर सिलेक्ट होगा, फिर डिस्कार्ड पे क्लिक करेंगे तो आपका प्लेयर जो है डिस्कार्ड हो जाएगा। इसी के साथ में जो बाकी इन्वेंटरी है जैसे कि आपकी जर्सी है, आपका लोगो है, बैट स्टिकर है, उसको भी आपको इसी तरीके से डिस्कार्ड करना है। तो उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो को मैंने थोड़ा सा डिटेल में बनाया है क्योंकि जो नए प्लेयर्स हैं उनको प्रॉब्लम हो रही है ये ज़्यादा, क्योंकि पुराने तो सभी लोग जानते हैं, तो नए लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनके लिए थोड़ा सा डिटेल में बताया, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कोई और सा वीडियो आपको बनवाना हो तो उसके लिए भी कमेंट कीजिएगा। मिलेंगे आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।